ये है टॉक्स न्यूज नेटवर्प और आप देख रहे हैं पॉलिटॉक्स राजनीती का कच्चा चिठा किसानों के विरोध को देखते वे पुलिस ने बेरिगेटिंग लगाय थे लेकिन किसानों ने बेरिगेटिंग हटा कर मुख्यमंत्री मनुललाल खटर का विरोध किया ऐसे में पुलिस की तरफ से किसानों फर लाटी चार्ज हुआ और आसु ज़स्ते गोले भी वर्साए गए पुलिस ने किसानों को दोड़ा दोड़ा कर पीटा जिसके जवाब में किसानों ने भी पुलिस पर पथराव किया आपको बता दे रविवार को सीएम मनोलाल खटर को हिसार और पानी पत में 500-500 बैट के दो अ इस्थाई कोविड अस्पतालों का उदगाटन करना था सीएम खटर के हिसार दोरे से एक दिन पहले ही किसान नेताओ की और से वीडियो जारी कर इस दोरे का विरोध करने का एलान किया गया था आज तैशुदा कारिक्रम के तहट सीएम के उद्गाटन कारिक्रम के बाद सेकडो किसान जमा हुए और नारे बाजी शुरू कर दी इसके बाद पुलिस ने किसानों को तीतर वितर करने के लिए लाठी चार्च किया और उन पर आसुं गैस के गोले छोड़े कोविड अस्पताल का उद्गाटन करने जाने से पहले मुख्यमंत्री मनुलाल खटर ने किसानों से मामारी के कारण अपने घरों को वापिस लोटने और सरकार द्वारा वायरेस को रोकने के लिए की जा रही कोशिशों को मजबूत करने की अपील की थी खटर ने कहा कि इस्तिती सामन्य होने पर किसान अंदोलन कर सकते हैं खटर ने कहा कि कोविड की पहली लहर में प्रति दिन अधिक्तम 3,000 मामले सामने आये इस बार रोजाना करीब 16,000 मामले सामने आ रहे हैं इससे स्वास्त विभाग को शुरू में भारी दबाव का सामना क खटर ने करना पड़ा लेकिन जल्द ही इस्तिती पर काबू पाल लिया गया धटना के दोरान मुख्यमंत्री खटर के दोरे का विरोध करने पहुचे एक किसान नेता ने बताया कि मुख्यमंत्री के चले जाने के बाद विभिन इलाकों से आये किसान पदेशन कर रहे थे इसी दोरान पुलिस ने किसानों पर अचानक लाटिया बरसानी शुरू कर दी थी किसानों पर पुलिस ने आसू गैस के गोली भी बरसाए इसके जवाब में किसानों ने भी पुलिस के उपर पत्थर उठाकर किसानों ने पुलिस को जवाब दिया किसानों के उपर पुलिस लाठी चार्ज का वीडियो शूशिल मीडिया पर भी वाइरल हो रहा है पॉलिटॉक्स ब्यूरो अडियाना ये है टॉक्स न्यूज नेटवर्क और आप देख रहे हैं पॉलिटॉक्स राजनीती का कच्चा चिठ्था